नमस्कार, VKBNews के सबसे खास, सबसे सटीक और सबसे महत्वपूर्ण पेशकश देश प्रदेश दुनिया में आपका बहुत बहुत स्वागत है। शिवसेना नेता संजय राउत ने तंज कसते हुए कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लोगों से मास्क पहनने के लिए कहते हैं, लेकिन वो खुद नहीं पहनते। मैं भी पीएम मोदी को फॉलो करता हूं। वहीं मुंबई पुलिस को सूचना मिली है कि खालिस्तानी गुर्गे नए साल की पूर्व संध्या पर शहर में आतंकवादी हमला कर सकते हैं, लिहाजा मुंबई में चप्पे चप्पे पर सुरक्षा व्यवस्था बढ़ा दी गई है। इसी बीच कोरोना वायरस के बढ़ते संक्रमण को देखते हुए महाराष्ट्र में अभी और भी प्रतिबंध लगाए जा सकते हैं। कोविड 19 टास्क फोर्स ने उद्धव ठाकरे सरकार से सिफारिश की है कि यहां सार्वजनिक स्थलों पर प्रतिबंधों को और बढ़ाया जाए। वहीं भारतीय जनता पार्टी के विधायक नितेश राणे को कभी भी पुलिस गिरफ्तार कर सकती है। हालांकि अभी जमानत के लिए नितेश के पास हाईकोर्ट आने का विकल्प बचा हुआ है। तो महानगर के दहिसर इलाके में बैंक कर्मचारी की हत्या के बाद हुई लूटपाट की गुत्थी सुलझाते हुए मुंबई पुलिस ने दो आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। प्रदेश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
शिवसेना नेता संजय राउत कल नासिक के एक कार्यक्रम में मौजूद थे। इस कार्यक्रम में वो बिना मास्क के नजर आए। जब पत्रकारों ने उनसे मास्क नहीं पहनने की वजह के बारे में पूछा, तब उन्होंने पीएम मोदी का उदाहरण दे दिया। राउत ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लोगों से मास्क पहनने के लिए कहते हैं, लेकिन वो खुद नहीं पहनते हैं। मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे मास्क पहनते हैं, लेकिन मोदी राष्ट्र के नेता है। मैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को फॉलो करता हूँ, इसलिए मैं मास्क नहीं पहनता और यहाँ तक कि लोग भी मास्क नहीं पहनते। हालांकि उसी वक्त शिवसेना के प्रवक्ता ने कहा कि सभी लोगों को मास्क पहनना चाहिए और सार्वजनिक कार्यक्रम के दौरान ज्यादा ध्यान रखना चाहिए। संजय राउत ने आगे कहा कि अभी अहम आदेश लागू हो चुके हैं। मुझे उम्मीद है कि आने वाले दिनों में कोरोना के केस नहीं बढ़ेंगे। एनसीपी की सांसद सुप्रिया सुले, उनके पति सदानंद सुले, एनसीपी विधायक प्रजाकर तनपुरे, महाराष्ट्र के शिक्षा मंत्री वर्षा गायकवाड़, इन सभी की रिपोर्ट कोरोना पॉजिटिव आई है। इसीलिए सभी को सार्वजनिक कार्यक्रम में विशेष ध्यान रखना चाहिए। केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव ने दिल्ली, हरियाणा, तमिलनाडु, पश्चिम बंगाल, महाराष्ट्र, गुजरात, कर्नाटक और झारखंड को घरेलू यात्रा में वृद्धि और शादियों, उत्सव समारोह और छुट्टियों जैसे विभिन्न कार्यक्रमों के मद्देनजर सतर्क रहने को कहा है। मुंबई पुलिस को सूचना मिली है कि खालिस्तानी गुर्गे नए साल की पूर्व संध्या पर शहर में आतंकवादी हमला कर सकते हैं। एक पुलिस अधिकारी ने बताया कि सूचना के आधार पर बंदोबस्त ड्यूटी के लिए पुलिसकर्मियों के साप्ताहिक अवकाश के साथ-साथ छुट्टियों को भी रद्द कर दिया गया है।
मुंबई पुलिस अलर्ट है और पूरे शहर में कड़ी निगरानी की जा रही है। जीआरपी ने भी खतरे को देखते हुए प्रमुख रेलवे स्टेशनों पर सुरक्षा बढ़ा दी है और तोड़फोड़ विरोधी कदम उठाए हैं। जीआरपी मुंबई के आयुक्त कैसर खालिद ने एक ट्वीट में कहा है कि कोविड 19 स्थिति के मद्देनजर हम लोगों को इस मुद्दे पर सरकारी निर्देशों का पालन करने की सलाह देते हैं। जीआरपी मुंबई ने महत्वपूर्ण रेलवे स्टेशन पर जाँच, तलाशी और तोड़फोड़ के उपायों के लिए बड़ी जनशक्ति को तैनात किया है। हम कानून को मजबूती से लागू करेंगे। हम लोगों से अनुरोध करते हैं कि सहयोग करें। इसी बीच ओमिक्रॉन संक्रमण को देखते हुए मुंबई पुलिस ने होटल और रेस्टोरेंट सहित किसी भी बंद या खुले स्थान पर नए साल के जश्न और सभाओं पर रोक लगा दी है। भीड़ से परहेज करने की हिदायत दी जा रही है। आतंकी हमले की सूचना और ओमिक्रॉन की दहशत के कारण मुंबई खामोश नजर आ रही है। लोग बाहर निकलने से परहेज करते नजर आ रहे हैं। कोरोना वायरस के बढ़ते संक्रमण को देखते हुए महाराष्ट्र में अभी और भी प्रतिबंध लगाए जा सकते हैं। दरअसल राज्य में कोविड नियंत्रण के लिए बनाई गई कोविड 19 टास्क फोर्स ने उद्धव ठाकरे सरकार से सिफारिश की है कि यहां सार्वजनिक स्थलों पर प्रतिबंधों को और बढ़ाया जाए। कल कोविड 19 टास्क फोर्स में शामिल अधिकारियों ने दो घंटे की लंबी बैठक की। इस बैठक में राज्य में कोरोना वायरस को लेकर ताजा हालत पर चर्चा की गई। टास्क फोर्स के अधिकारी बैठक के दौरान इस निष्कर्ष पर पहुंचे कि राज्यों में कोविड के बढ़ते केसों के मद्देनजर अभी और भी प्रतिबंध लगाए जाने की जरूरत है। टास्क फोर्स ने उन टेस्ट किटों पर भी चर्चा की है जो ये पता लगाने में नाकाम हुए हैं कि कोई मरीज कोरोना के किस वेरिएंट डेल्टा या ओमिक्रॉन से संक्रमित है। महाराष्ट्र के स्वास्थ्य मंत्री राजेश टोपे ने कहा कि प्रतिबंध लगाने पर अंतिम फैसला राज्य के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे लेंगे। लिहाजा इस बात की उम्मीद है कि सीएम आज नए प्रतिबंधों को लेकर कुछ ऐलान कर सकते हैं। महाराष्ट्र सरकार ने राज्य में कोविड के बढ़ते केसों को काफी गंभीरता से लिया है। स्वास्थ्य मंत्री ने कहा कि आर्थिक राजधानी मुंबई में प्रत्येक दो दिन के बाद केस डबल हो रहे हैं, ये गंभीर बात है। उन्होंने बताया कि बैठक में सभी की आम राय यही थी कि भीड़ की वजह से कोरोना के केस बढ़ सकते हैं, इसलिए इसे नियंत्रित किया जाना बहुत जरूरी है। अधिकारियों के मुताबिक संक्रमितों की बढ़ती संख्या इस बात की ओर इशारा कर रही है कि ओमिक्रॉन वेरिएंट फैल रहा है। भारतीय जनता पार्टी के विधायक नितेश राणे को कभी भी पुलिस गिरफ्तार कर सकती है। हालांकि अभी जमानत के लिए नितेश के पास हाईकोर्ट आने का विकल्प बचा हुआ है। शिवसेना कार्यकर्ता संतोष परब पर हमला करने से जुड़े आपराधिक मामले में विधायक नितेश राणे की संदिग्ध भूमिका सामने आई है। लिहाजा मामले में गिरफ्तारी की आशंका को देखते हुए नितेश ने सिंधुदुर्ग की कोर्ट में अग्रिम जमानत के लिए आवेदन दायर किया था। न्यायाधीश एस वी हांडे के सामने तीन दिन तक नितेश के जमानत आवेदन पर सुनवाई हुई। इस मामले की पैरवी के लिए राज्य सरकार की ओर से नियुक्त किए गए विशेष सरकारी वकील प्रदीप घरत ने मामले की जांच से जुड़े दस्तावेजों के आधार पर नितेश की जमानत का विरोध किया। उन्होंने न्यायाधीश के सामने मामले से जुड़ा कॉल डेटा रिकॉर्ड पेश किया और सीडीआर के आधार पर मामले में नितेश की भूमिका होने का दावा किया। उन्होंने कहा कि पुलिस इस मामले में गिरफ्तार एक आरोपी और नितेश को आमने सामने बैठाकर पूछताछ करना चाहती है ताकि मामले के पीछे की साजिश का पता लगाया जा सके। उन्होंने कहा कि आरोपी एक विधायक है, जबकि उसके पिता एक केंद्रीय मंत्री है। इस तरह से देखा जाए तो आरोपी काफी प्रभावशाली व शक्तिशाली व्यक्ति है।
ऐसे में जब तक इनसे कड़ाई से पूछताछ नहीं की जाएगी, तब तक आरोपी जांच में सहयोग नहीं करेगा। इसीलिए आरोपी की अग्रिम जमानत आवेदन को खारिज किया जाए। महानगर के दहिसर इलाके में बैंक कर्मचारी की हत्या के बाद हुई लूटपाट की गुत्थी सुलझाते मुंबई पुलिस ने दोनों आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। छानबीन में खुलासा हुआ है कि आरोपी चचेरे भाई है और परिवार द्वारा खेत गिरवी रखकर लिए गए चार लाख रुपए के कर्ज की किस्त चुकाने के लिए उन्होंने इस वारदात को अंजाम दिया। गिरफ्तार आरोपियों के नाम धर्मेंद्र यादव और विकास यादव है। अतिरिक्त पुलिस आयुक्त ने बताया कि आरोपी लंबे समय से किसी बैंक को लूटने की साजिश रच रहे थे, इसलिए उन्होंने आसपास के इलाके के 50 बैंकों की रेकी की थी। सारे बैंक खंगालने के बाद आरोपियों ने यूट्यूब पर लूटपाट की वारदातों को देखा। इसके बाद उन्होंने बिहार से पिस्तौल खरीदी, जिसे लेकर वे कुछ दिनों तक उत्तर प्रदेश के भदोही में रहे और बाद में असलहे के साथ वारदात को अंजाम देने मुंबई पहुंचे। आरोपियों को स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में लूटपाट आसान लगी, क्योंकि वहां कोई सुरक्षा रक्षक तैनात नहीं था। वारदात के समय कर्मचारी बैंक बंद करने की तैयारी कर रहे थे, इसलिए शटर आधा गिरा हुआ था। बैंक में दाखिल हुए आरोपियों ने वहां के मौजूद संदेश गोमरे नाम के 25 वर्षीय कर्मचारी की गोली मारकर हत्या कर दी थी। फायरिंग में एक और कर्मचारी जख्मी है। वारदात के बाद आरोपी पैदल ही भाग निकले थे, लेकिन इस दौरान एक की चप्पल बैंक के पास ही छूट गई। छानबीन में जुटी पुलिस ने कुत्ते को चप्पल सुंघाई तो कुत्ता पुलिस को रावलपाड़ा इलाके तक ले गया। वहां पुलिस ने लोगों को आरोपियों की तस्वीर दिखाई तो जल्द ही उनकी पहचान सामने आ गई, क्योंकि वे उसी इलाके में रहने वाले थे।
नए साल से एक दिन पहले जीएसटी परिषद की बैठक होने जा रही है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण की अध्यक्षता में होने जा रही इस बैठक को काफी अहम माना जा रहा है। वहीं उत्तर प्रदेश के कानपुर जेल में 14 दिन की न्यायिक हिरासत में बंद इत्र कारोबारी पीयूष जैन ने जेल प्रशासन से बेचैनी की शिकायत की है। उसे नींद की गोलियां दी जा रही है। इस बीच राजस्थान के उदयपुर में कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन से संक्रमित हुए तिहत्तर साल के बुजुर्ग ने दम तोड़ दिया। संभवतः ये देश में कोरोना के इस वेरिएंट से दूसरी मौत है। तो एनईटी पीजी काउंसलिंग में देरी और पुलिस द्वारा डॉक्टर के साथ कथित बदसलूकी को लेकर आंदोलनकारी रेजिडेंट डॉक्टरों ने आज शुक्रवार को अपनी 14 दिन की देशव्यापी हड़ताल वापस ले ली है। इसके अलावा जम्मू कश्मीर में आतंकवादियों पर सुरक्षा बलों ने बड़ी चोट की है। श्रीनगर में पंथा चौक में पिछले दिनों पुलिस बस पर हमला करने वाले 9 आतंकियों को सुरक्षा बलों ने 24 घंटे में ढेर कर दिया है। देश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
नए साल से एक दिन पहले जीएसटी परिषद की बैठक होने जा रही है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण की अध्यक्षता में होने जा रही इस बैठक को काफी अहम माना जा रहा है, क्योंकि एक तो नया साल शुरू होने जा रहा है, दूसरा सरकार बजट पूर्व की तैयारियों में जुटी हुई है और सबसे अहम कि अगले साल कई प्रदेशों में विधानसभा चुनाव होने जा रहे हैं। इन तमाम बातों को ध्यान में रखते हुए जानकारों का मानना है कि सरकार टैक्स स्लैब में बदलाव करके कारोबारियों को कुछ राहत दे सकती है। सूत्रों के मुताबिक इस बैठक में 1000 से नीचे के रेडीमेड कपड़े और जूते पर टैक्स बढ़ाने का फैसला वापस लिया जा सकता है।
साथ ही उद्योग जगत और व्यापार संगठनों को स्लैब की संख्या को घटाकर तीन किया जा सकता है। वर्तमान में चार टैक्स स्लैब है। अभी जीएसटी की दर पाँच, बारह, अठारह और अट्ठाईस फ़ीसदी है। बताया जा रहा है कि जीएसटी की बारह और अठारह फ़ीसदी की दरों का विलय कर एक दर बनाई जा सकती है। काफ़ी समय से दोनों टैक्स स्लैब को एक करने की मांग उठ रही है। केंद्रीय मंत्री समूह ने भी जीएसटी दरें घटाने को लेकर जीएसटी परिषद को अपनी रिपोर्ट सौंपी है। रिपोर्ट में टैक्स स्लैब को मिलाने के साथ बिना जीएसटी वाले कुछ उत्पादों को कर के दायरे में लाने का सुझाव दिया गया है। राज्य और केंद्र के कर अधिकारियों की फिटमेंट कमेटी ने भी स्लैब और दरों में बदलाव की सिफारिशें की है। उत्तर प्रदेश के कानपुर जेल में 14 दिन के न्यायिक हिरासत में बंद इत्र कारोबारी पीयूष जैन ने जेल प्रशासन से बेचैनी की शिकायत की है। जेल सूत्रों के अनुसार पीयूष को बीपी की समस्या है और उसे नींद की गोलियाँ दी जा रही है। बताया जा रहा है कि जेल अस्पताल के डॉक्टरों ने पीयूष के स्वास्थ्य की जाँच की है। फ़िलहाल उसकी हालत ठीक बताई जा रही है। इधर पीयूष जैन के कानपुर और कन्नौज वाले घरों में हुई छापेमारी का अब तक का ओवरऑल अपडेट आ गया है, जिसके मुताबिक अब तक कुल मिलाकर टोटल सीजर 213.45 करोड़ रुपए का है, जिसमें कैश, सोने और चंदन के तेल की कीमत भी शामिल है। कुल बरामदगी को इस तरह से समझा जा सकता है कि कानपुर से एक रुपए कैश बरामद हुए हैं, जबकि कन्नौज से 19 करोड़ रुपए मिले हैं। वहीं 23 किलो सोने की ईंट भी मिली है, जिसकी कीमत करीब 11 करोड़ रुपए है। इसके अलावा चंदन की लकड़ी का तेल भी मिला है, जो 600 किलो है और उसकी कीमत 6 करोड़ रुपए है। इस तरह से डीजीजीआई की टीम ने कैश और सामान सहित कुल 213.45 करोड़ रुपए जब्त किए हैं। पीयूष जैन ने दोनों घरों से मिले कैश को जीएसटी विभाग से सीज कर लिया है। इसी बीच गोल्ड स्मगलिंग मामले में डीआरआई ने भी कस्टम एक्ट के 110 के तहत पीयूष जैन के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया है और 23 किलो बरामद सोना अपने कब्जे में ले लिया है। राजस्थान के उदयपुर में कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन से संक्रमित हुए तिहत्तर साल के बुज़ुर्ग ने दम तोड़ दिया। संभवतः यह देश में कोरोना के इस वेरिएंट से दूसरी मौत है। बुज़ुर्ग की कोई ट्रैवल हिस्ट्री नहीं थी। साथ ही 21 और 22 दिसंबर को जाँच में निगेटिव हो गए थे। 25 दिसंबर को उनकी रिपोर्ट में ओमिक्रॉन वेरिएंट मिलने की पुष्टि हुई थी। उन्हें डायबिटीज़ और हाइपरटेंशन और हाइपोथायरॉयडिज्म था। ऐसे में शरीर पर वायरस असर डालता है। साथ ही अगर डायबिटीज़ जैसी बीमारी हो तो रिस्क काफ़ी बढ़ जाता है। राजस्थान में ओमिक्रॉन के अब तक उनहत्तर मरीज मिल चुके हैं। ओमिक्रॉन संक्रमितों के मामले में राजस्थान देश में पाँचवें नंबर पर है। इसके पहले महाराष्ट्र में कल बावन साल के व्यक्ति की मौत ओमिक्रॉन से हुई थी। वे दो सप्ताह पहले नाइजीरिया से लौटे थे। उनका कोविड टेस्ट भी करवाया गया था, लेकिन रिपोर्ट निगेटिव थी। 28 दिसंबर को उन्हें हार्ट अटैक आया। इसके बाद उन्हें नगर निगम के यशवंतराव चव्हाण अस्पताल में भर्ती कराया गया था। यहाँ इलाज के दौरान उनकी मौत हो गई। मौत के बाद संदेह के आधार पर उनका सैंपल जीनोम सीक्वेंसिंग के लिए पुणे भेजा गया था। तब ओमिक्रॉन की पुष्टि हुई।
एनईईटी पीजी काउंसलिंग में देरी और पुलिस द्वारा डॉक्टरों के साथ कथित बदसलूकी को लेकर आंदोलनकारी रेजिडेंट डॉक्टरों ने आज शुक्रवार को अपनी 14 दिन की देशव्यापी हड़ताल वापस ले ली है। Federation of resident doctor association के सदस्यों और दिल्ली पुलिस के संयुक्त आयुक्त के बीच एक बैठक के बाद हड़ताल का आह्वान किया गया था। एसोसिएशन के अध्यक्ष डॉक्टर मनीष निगम ने कहा कि कल शाम हम दिल्ली के संयुक्त सीपी से मिले। दिल्ली पुलिस ने प्राथमिकी रद्द करने की प्रक्रिया शुरू कर दी है। दिल्ली पुलिस ने इस बात पर प्रकाश डाला कि डॉक्टरों के लिए उनके मन में सबसे ज्यादा सम्मान है। वे डॉक्टरों की कठिनाइयों से अच्छी तरह वाकिफ है और पहले की तरह वे किसी भी समय किसी भी मुद्दे के लिए चिकित्सा बिरादरी के साथ सहयोग करने को तैयार है। एफओआरडीए ने कहा कि सभी आरडीए प्रतिनिधियों के साथ फोरडा की एक आभासी बैठक देर शाम बुलाई गई थी, जिसमें सभी कार्यवाही से अवगत कराया गया था और सभी संबंधित बिंदुओं पर विस्तार से चर्चा की गई थी। सर्वसम्मति से 31 दिसंबर 2021 को दोपहर 12 बजे आंदोलन को बंद करने का निर्णय लिया गया है। हालाँकि डॉक्टर्स एसोसिएशन ने कहा है कि सभी आरडीए प्रतिनिधियों के साथ एक राष्ट्रीय बैठक एफओआरडीए द्वारा 6 जनवरी को बुलाई जाएगी। जम्मू कश्मीर में आतंकवादियों पर सुरक्षा बलों ने बड़ी चोट की है। श्रीनगर के पंथा चौक में पिछले दिनों पुलिस बस पर हमला करने वाले 9 आतंकियों को सुरक्षा बलों ने 24 घंटे में ढेर कर दिया है। ये सभी आतंकवादी जैश ए मोहम्मद आतंकी संगठन में शामिल थे। पंथा चौक एनकाउंटर में 3 आतंकवादियों को आज सुरक्षा बलों ने मार गिराया है। इस दौरान 4 सुरक्षाकर्मी भी जख्मी हुए हैं। कश्मीर पुलिस के आईजी विजय कुमार ने बताया कि इससे पहले बीते 24 घंटे में 2 और मुठभेड़ हुई थी। इनमें 6 और आतंकी मारे गए थे। इन आतंकियों में से 2 पाकिस्तानी आतंकवादी थे। इनके पास से बड़ी मात्रा में गोला बारूद भी बरामद हुआ है। सुरक्षा बलों का कहना है कि बीते 3 दशकों में ये पहला मौका है जब जम्मू कश्मीर में स्थानीय आतंकवादियों की संख्या 100 से कम रह गई है। लेकिन पंथा चौक में पुलिस बस पर हमला करने वाले 9 आतंकियों को ढेर किए जाने को बड़ी कामयाबी माना जा रहा है। इसी बीच केंद्र शासित प्रदेश के डीजीपी दिलबाग सिंह ने कहा कि इस साल अब तक 100 सफल ऑपरेशन हो चुके हैं। इनमें अब तक कुल 182 आतंकियों को मार गिराया गया है। इस साल 134 स्थानीय युवा आतंकवाद की राह पर चले गए थे। इनमें से 72 मारे गए, जबकि 22 को गिरफ्तार किया गया है।
दुनिया आज वर्ष 2021 को विदाई दे रही है तो चीन भारत के सामने चुनौतियां पेश कर रहा है। एक तरफ जहां उसने पूर्वोत्तर इलाके में 15 और स्थानों के लिए चीनी अक्षरों, तिब्बती और रोमन वर्णमाला के नामों की घोषणा की है, वहीं मशीन गन से लैस रोबोट को बॉर्डर पर भेज रहा है। कहा जा रहा है कि वह अपने जवानों को सर्दी से बचाने के लिए और मोर्चे पर मुस्तैदी बढ़ाने के लिए यह मकसद से चीन ने यह फैसला लिया है। इसी बीच पाकिस्तानी विदेश मंत्री कुरैशी की सोशल मीडिया में जमकर आलोचना हो रही है। इस तस्वीर में कुरैशी अपना जूता सऊदी विदेश मंत्री की ओर किए हुए हैं। उधर रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन को फिर से चेतावनी दी है कि अगर अमेरिका ने यूक्रेन के मुद्दे पर कोई प्रतिबंध लगाया तो यह बड़ी गलती हुई। इसके अलावा काबुल से भागने वाले अफगानिस्तान के राष्ट्रपति रहे अशरफ गनी भी चर्चा में है। उन्होंने खुलासा किया है कि अगर मैं कोई स्टैंड लेता तो वे सभी मारे जाते, इसलिए काबुल छोड़ने का फैसला मिनटों में ले लिया था। दुनिया की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
लद्दाख में आंखें दिखा रहे चीनी ड्रैगन ने एक बार फिर से पूर्वोत्तर इलाके में भारत के खिलाफ एक नापाक चाल चली है। चीन ने अरुणाचल प्रदेश में पंद्रह और स्थानों के लिए चीनी अक्षरों, तिब्बती और रोमन वर्णमाला के नामों की घोषणा की है। इन्हीं नामों का इस्तेमाल अब चीन के आधिकारिक नक्शे में किया जाएगा। खबर में कहा गया है कि पंद्रह स्थानों के आधिकारिक नामों, जिन्हें सटीक देशांतर और अक्षांश दिया गया है, उसमें आठ आवासीय स्थान, चार पहाड़, दो नदियां और एक पहाड़ी दर्रा है। चीन ने ये कदम ऐसे समय पर उठाया है जब नए साल से उसका नया सीमा कानून लागू होने जा रहा है। भारत ने अक्टूबर महीने में ही चीन के इस नए सीमा कानून का जोरदार विरोध किया था। इस नए सीमा कानून का प्रस्ताव इस साल मार्च महीने में आया था और इसी समय दोनों देशों के बीच लद्दाख में तनाव बढ़ा हुआ था। विशेषज्ञों के मुताबिक चीन का ये ताज़ा कदम हाल ही में भारतीय इलाके पर उसके दावे को और ज्यादा तेज करने से जुड़ा हुआ है। दरअसल चीन के नक्शे में अरुणाचल प्रदेश का नाम जांगनान या दक्षिणी तिब्बत दिखाया गया है और साल 2017 में ड्रैगन ने वहां के स्थानों के लिए छह आधिकारिक नाम बताए थे। रिपोर्ट के मुताबिक उसी समय तिब्बतियों के आध्यात्मिक गुरु दलाई लामा ने अरुणाचल प्रदेश की यात्रा की थी और इसी के जवाब में चीन ने अरुणाचल की छह जगहों के लिए चीनी नाम रखे थे। भारत और चीन के बीच 20 महीने से बॉर्डर पर तनाव है। चीन लगातार ऐसे कदम उठा रहा है जिससे बॉर्डर पर तनाव बढ़ता जा रहा है। रिपोर्ट्स के मुताबिक अब चीन मशीन गन से लैस रोबोट को बॉर्डर पर भेज रहा है। चीन बॉर्डर पर हथियारों की सप्लाई करने में जुटा हुआ है। मशीन गन से लैस ये रोबोट तिब्बत की ऊंचाई वाले इलाकों में गश्त कर रहे हैं। कहा जा रहा है कि अपने जवानों को सर्दी से बचाने और मोर्चे पर मुस्तैदी बढ़ाने के मकसद से चीन ने यह फैसला लिया है।
शार्प क्लॉ, जिसे वायरलेस तरीके से कंट्रोल किया जा सकता है, एक हल्की मशीन गन से लैस है। कई रिपोर्ट्स बताती है कि सर्दियों के वक्त चीनी सेना को बॉर्डर पर टिके रहने में बेहद दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है, इसलिए बॉर्डर पर रोबोट सेना की तैनाती की जा रही है। मानव रहित डिलीवरी ट्रक के रूप में हथियारों से लैस मुले 200 वाहनों के उदाहरण है। चीन अब मुले 200 मानव रहित वाहनों के साथ सैनिकों की आपूर्ति कर रहा है, जबकि अपनी सेना को बंदूकें भी दे रहा है। कुल 150 लिंक्स ऑल टेरेन वाहनों को सीमा पर भेजा गया है। लिंक्स को सेनाओं की एक विस्तृत श्रृंखला द्वारा नियोजित किया जाता है और अक्सर सैनिकों को ले जाने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसका इस्तेमाल हॉवित्जर, भारी मशीन गन, मोर्टार और मिसाइल लॉन्चर जैसे कई तरह के आर्म सिस्टम को तैनात करने के लिए भी किया जाता है। सऊदी अरब की जनता देश के विदेश मंत्री नवाफ बिन सैद अल मलकी के सामने इस्लामाबाद में अड़कर बैठे पाकिस्तानी विदेश मंत्री कुरैशी की सोशल मीडिया में जमकर आलोचना कर रही है। इस तस्वीर में कुरैशी अपना जूता सऊदी विदेश मंत्री की ओर किए है। कुरैशी के बैठने के इस तरीके पर सऊदी जनता भड़क गई है। एक ट्विटर यूजर ने कहा कि मैं अगर सऊदी विदेश मंत्री के साथ होता तो उठकर चला जाता। एक और यूजर ने लिखा है कि ये पाकिस्तानी विदेश मंत्री का सऊदी अरब के विदेश मंत्री के प्रति अशिष्ट, मूर्खतापूर्ण और गैर राजनयिक व्यवहार है। सऊदी विदेश मंत्री ने जिस तरह से इस अपमान को चुपचाप सह लिया, उससे मैं उनका प्रशंसक हो गया हूँ। बता दें कि पाकिस्तान और सऊदी अरब के बीच गहरे राजनयिक और सैन्य संबंध है, लेकिन हालिया वर्षों में पाकिस्तान के मूर्खतापूर्ण व्यवहार की वजह से खराब हो गए हैं। ऐसा दूसरी बार है जब कुरैशी सऊदी अरब पाकिस्तान के रिश्ते के लिए सिरदर्द साबित हुए हैं। इससे पहले चीन और तुर्की के इशारे पर नाच रहे पाकिस्तान ने कश्मीर को लेकर अब अपने पुराने मित्र सऊदी अरब को बड़ी धमकी दे डाली थी। पाकिस्तान की नापाक साजिश में साथ नहीं देने पर कुंठा में आए पाकिस्तानी विदेश मंत्री कुरैशी ने सऊदी अरब के नेतृत्व वाले ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कंट्रीज को धमकाना शुरू कर दिया था। उन्होंने कहा था कि ओआईसी कश्मीर पर अपने विदेश मंत्रियों की परिषद की बैठक बुलाने में हीला हवाली बंद करे। रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडन को चेतावनी दी है कि अगर अमेरिका ने यूक्रेन के मुद्दे पर कोई प्रतिबंध लगाया तो ये बड़ी गलती होगी। पुतिन ने गुरुवार को 50 मिनट तक फोन पर चली बातचीत में ये धमकी भी दी कि अमेरिका ने यूक्रेन को लेकर यदि नए प्रतिबंध लगाए तो मास्को वॉशिंगटन के साथ अपने सारे संबंध तोड़ देगा। वहीं बाइडन ने भी रूस को जोरदार जवाबी कार्रवाई की चेतावनी दी है। यूक्रेन के मुद्दे पर दोनों ही पक्षों ने एक दूसरे पर उकसाने का आरोप लगाया है। वहीं रूस ने हजारों की तादाद में अपने सैनिकों को यूक्रेन के बॉर्डर पर तैनात कर रखा है। दोनों ही पक्ष एक दूसरे को चेतावनी दे रहे हैं कि अगर यूक्रेन के मुद्दे पर जारी गतिरोध नहीं सुलझा तो इसके गंभीर परिणाम होंगे। ऐसा दूसरी बार है जब इस महीने पुतिन और बाइडन के बीच सीधी बातचीत हुई है। रूस ने हजारों की तादाद में सैनिक तैनात कर रखे हैं, जिससे ये डर सता रहा है कि वह यूक्रेन पर चढ़ाई न कर दे। बाइडन ने पुतिन से अनुरोध किया है कि वह तनाव को घटाए। उन्होंने स्पष्ट किया है कि अगर रूस ने फिर यूक्रेन पर चढ़ाई की तो अमेरिका और उसके सहयोगी देश पुतिन की सेना को इसका करारा जवाब देंगे। इससे पहले अमेरिकी राष्ट्रपति कार्यालय व्हाइट हाउस ने भी संकेत दिया था कि बाइडन पुतिन को ये स्पष्ट कर देंगे कि एक राजनयिक मार्ग हमेशा खुला रहेगा, भले ही रूस ने करीब एक लाख सैनिकों को यूक्रेन की ओर भेजा हो।
काबुल से भागने वाले अफगानिस्तान के राष्ट्रपति रहे अशरफ गनी ने कहा है कि काबुल छोड़ने का फैसला उन्होंने मिनटों में लिया था। गनी ने कहा कि 15 अगस्त को जब इस्लामी आतंकवादियों ने काबुल पर कब्जा कर लिया और मेरी सरकार गिर गई, मुझे कोई आभास तक नहीं था कि अफगानिस्तान में ये मेरा आखिरी दिन होने वाला है। दोपहर तक राष्ट्रपति भवन की सुरक्षा भी खत्म हो चुकी थी। अगर मैं कोई स्टैंड लेता तो वे सभी मारे जाते। वे मेरा बचाव करने में सक्षम नहीं थे। राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार हमदुल्ला मोहिब वाकई डरे हुए थे। उन्होंने मुझे दो मिनट से अधिक का समय नहीं दिया। उन्होंने खोस्त, जलालाबाद आदि शहरों के बारे में सोचा, लेकिन ये शहर तालिबान के कब्जे में आ चुके थे। लेकिन जब हमने उड़ान भरी तो ये साफ था कि हम जा रहे हैं। गनी तब से संयुक्त अरब अमीरात में है। अफगानिस्तान छोड़ने को लेकर गनी की बहुत आलोचना की गई। गनी पर लाखों रुपए लेकर अफगानिस्तान छोड़ने का आरोप लगा, लेकिन उन्होंने पैसे लेकर अफगानिस्तान छोड़ने से साफ मना कर दिया। गनी ने बताया है कि मेरी पहली चिंता काबुल में होने वाली लड़ाई को रोकने की थी। काबुल को बचाने के लिए मुझे ऐसा करना पड़ा। ये कोई राजनीतिक समझौता नहीं था, ये एक हिंसक तख्ता पलट था। मुझे बलि का बकरा बनाया गया।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB NEWS। नमस्कार।